Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे आपके साइंस के पीवाईक्यू को लेकर, और जो कि आपका group D में दिया हुआ है कि साइंस पंद्रह नंबर की आएगी तो अच्छे वाली साइंस पूछी जाएगी, कोई नॉर्मल नहीं कि उठा के बस ह्यूमन साइंस पूछ लिया आपसे या जनरल साइंस पूछ ली। आपसे सब तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, केमिस्ट्री भी, फिजिक्स भी, बॉटनी भी, जोलॉजी भी, बायोलॉजी भी, और भी। और एक चीज़ और कि साइंस से रिलेटेड जो भी करंट में जो चीज़ें चल रही हैं उसको भी आप एक तरफ से तैयार करके रखना। कल हमने 25 क्वेश्चन किए थे और आज मैं स्टार्ट करूंगी यहाँ से 26 से और 50 तक करेंगे। तो कल वाला जो लास्ट क्वेश्चन था, बार की यूनिट पूछी थी और ये वायुमंडलीय दाब की है, ठीक है। बार जो है वो किसकी इकाई है, तो ये वायुमंडलीय दाब के जो प्रेशर होता है एटमॉस्फेरिक, उसकी होती है बार यूनिट। उष्मा की होती है जूल, हमारे टेम्परेचर की होती है सेल्सियस, और जो करंट एम्पियर होता है विद्युत धारा, उसकी हम एम्पियर में करते हैं, ठीक है। आवेश चार्ज की होती है आपकी कोलाम। बहुत ही अल्प समय अंतराल को शुद्धता से मापा जाता है, ये किसके द्वारा? परमाणिक घड़ियों के द्वारा। क्वार्ट्ज का जो देखो बहुत ही अल्प समय, ठीक है, अगर बहुत ही थोड़ा कम समय होता है, बहुत कम, तो उस अंतराल को, उस इंटरवल को किस प्योरिटी के साथ मापा जाएगा? परमाणिक जो घड़ियां होती हैं उनके द्वारा मांग नापा जाएगा। पीजीटी फाइन आर्ट में क्वेश्चन पूछा गया। क्वार्ट्ज का जो प्रयोग होता है, क्वार्ट्ज की जो घड़ी होती है साधारण घड़ियों में किया जाता है, जबकि परमाणिक जो घड़ियां होती हैं वो बहुत ही अल्प समय के अंतराल को मेजर करती हैं। अंतरिक्ष में सुदूर गैलेक्सियों का दर्शावलोकन करने हेतु टेलीस्कोप प्राथमिक रूप से स्थापित किया जाता है। किस चीज़ के लिए? अवलोकन दर्शक को निकट लाने के लिए, पृथ्वी के वायुमंडल में प्रकाश और अन्य विकिरण के अवशेषों से बचने के लिए, पृथ्वी के आबादी वाले क्षेत्रों से प्रकाश के प्रदूषण से बचने के लिए, पृथ्वी के गति के विरुद्ध टेलीस्कोप को परिचालित करने के लिए। जो हमारा ये होता है टेलीस्कोप, टेलीस्कोप के बारे में पूछा है, अंतरिक्ष में सुदूर गैलेक्सियों का जो दर्शावलोकन करने हेतु जो टेलीस्कोप यूज़ किया जाता है वो पृथ्वी में, पृथ्वी के वायुमंडल में जो प्रकाश होता है और अन्य जितनी भी रेडिएशन होती हैं उनके अवशोषण से बचने के लिए किया जाता है। जब दूध से मलाई अलग की जाती है तो क्या होता है, जो घनत्व होता है ना दूध का वो बढ़ जाता है। ऑब्वियसली जब मलाई को आप निकाल लोगे तो वो दूध का जो घनत्व है बढ़ जाता है। और ये कौन से फोर्स पे काम करता है, हमारा सेंट्रीफ्यूगल पे या सेंट्रीफ्यूगल पे? ये कल बताया था कि जब फोर्स आपका अंदर की तरफ लग रहा है सारा, और ऐसे अगर कोई भी जैसे मौत का कुआं होता है या जाल होता है, उसमें जब बाइक घूमती है तो अंदर की तरफ फोर्स लगता है, जिसे कहते हैं हम सेंट्री सेंट्रीपेटल फोर्स, और जब ये बाहर की तरफ लगता है तो ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स होता है, ठीक है जी। और आगे चलते हैं, दूध का घनत्व तीन चीज़ों पर निर्भर होता है। एक तो दूध में जो पानी डाला है उस पर, एक जो मलाई है वो सॉलिड नॉन फैट है। इन तीनों में मलाई का घनत्व सबसे कम होता है। देखो, एक तो सॉलिड नॉन फैट होता है, एक मलाई होती है और एक जल होता है। इन तीनों में से मलाई का सबसे कम डेंसिटी होती है। जब मलाई का घनत्व अलग हो जाता है तो ऑब्वियसली जो हमारा फैट बचा होता है उसका घनत्व बढ़ जाता है, जिससे कि दूध का घनत्व बढ़ेगा। सड़कों या रेलवे ट्रैक के वर्कों पर ढलान की जाती है, ये कल भी आया था और again the same question is here. ये अभिकेंद्रीय जो बल होता है, अपकेंद्रीय लगता है ऊपर की तरफ, जो दूध से मलाई आई है ना आपकी, वो अपकेंद्रीय है, ठीक है, ऊपर की तरफ लग रहा है। अभिकेंद्रीय जो कि अंदर के सर्कल में लगता है, इसीलिए जो सड़क और जो हमारे रेलवे ट्रैक होते हैं उन पर इस तरह के कर्व होते हैं। ये जो रोड है ये मुड़ता है तो ऐसे मुड़ता है, ऐसे कभी नहीं मुड़ता, ठीक है जी। तो हमारा जो व्हीकल होता है वो एक ग्रिप पकड़ लेता है, क्योंकि घर्षण के द्वारा ही तो चलता है। और फिर क्या होता है कि जो हमारा बल लगता है वो अभी केंद्र की तरफ लगता है, ताकि ये बल कार और ट्रेन पर लगे, अब केंद्रीय बल को निष्क्रिय कर सके, मतलब बाहरी साइड बल ना लगे, अंदर की साइड बल लगे। कहने का मतलब ये है कि अगर कोई भी मान लो कि यहाँ पे गाड़ी चल रही है, गाड़ी मेरे से बनेगी नहीं, ठीक है, ये गाड़ी चल रही है तो इसका इस तरफ बल लगे, ना कि ये आउटर साइड की तरफ लगे। अगर आउटर साइड लग गया तो फिर वही बात है, ये एक्सीडेंट हो जाएगा। तो सर्कस में जो मौत का कुआं है वो खेल है, ये इस केंद्र के उदाहरण है। भूतल पर मौसम गुब्बारा पूर्णतः फूला हुआ नहीं होता, क्योंकि यदि गुब्बारा पूरी तरह फूला हुआ हो तो आंधी में स्थायी नहीं रहेगा। गुब्बारे के भीतर की जो वायु होती है वो ऊपर उठने के साथ फैलने लगेगी और फट सकता है। यदि इस तरह फुलाया जाए तो यह बाहरी दबाव सहन नहीं कर पाएगा। तो जो भूतल पर मौसमी जो गुब्बारा होता है, मौसमी जो गुब्बारा होता है, जो बलून होता है हमारा, वो आम वाला गुब्बारा नहीं, मौसम का जो गुब्बारा होता है उसके भीतर की वायु उठने के साथ फैलने लगेगी और ये बढ़ सकता है, क्योंकि दाब जो है, जो बल पर जो दाब लगेगा उसके कारण जो भीतर की वायु होगी गुब्बारे के अंदर की, वो भी फैलने लगेगी और फट जाएगा। इसमें देखो नोट में क्या लिखा है, पीजीटी मैथ में ये पूछा गया, अंग्रेज भौतिकी विज्ञानी वैज्ञानिक जॉन जेफरी 1785 में सर्वप्रथम मौसम के गुब्बारे का प्रयोग किया इन्होंने। और इस गुब्बारे में या तो हाइड्रोजन भरी जाती है या तो हीलियम भरी जाती है, ऑब्वियसली, क्योंकि हाइड्रोजन और हीलियम हमारी बहुत ही हल्की गैसेज होती हैं और नॉन रिएक्टिव भी होती हैं। और दूसरी चीज़ यह है कि जो हमारे चिप्स वगैरह के पैकेट होते हैं, आपको चिप्स अंदर पाँच ही मिलेंगे लेकिन पूरा फूला हुआ मिलेगा, तो उसमें नाइट्रोजन होती है, वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करके अगर आप उसको खुला छोड़ दोगे तो एक स्मेल सी आने लगती है।
दूध के घनत्व को मापते हैं, जहाँ पे भी दूध मिले वो लैक्टोमीटर का होता है आपका। हाइड्रोमीटर जो होता है वो घनत्व, आपेक्षिक जो घनत्व मापा जाता है। बैरोमीटर वायुदाब में मापने के काम आता है और हाइग्रोमीटर आपकी आर्द्रता, ह्यूमिडिटी कितनी है उसको मापने में। पानी का घनत्व कैरोसिन के घनत्व से अधिक है, यदि दोनों को मिलाया जाए, जिस चीज़ का घनत्व कम होगा, जो चीज़ हल्की होगी वो चीज़ क्या करेगी, फ्लोट करेगी। जो चीज़ भारी होगी, जिस चीज़ का घनत्व ज़्यादा होगा वो चीज़ अंदर रहेगी। ऐसे ही जल के ऊपर अगर पेट्रोल डाला जाता है, क्योंकि जल का घनत्व ज़्यादा है एज़ कंपेयर टू पेट्रोल या फिर ऑयल, तो ऑयल ऊपर की तरफ रहेगा और जो घनत्व जिसका ज़्यादा होगा वो नीचे चला जाएगा। कैरोसिन पानी पर तैरेगा, पानी कैरोसिन पर तैरेगा या मिक्स हो जाएगा, नहीं होगा मिक्स, और या फिर वो समान रूप से मिल जाते हैं। तो कैरोसिन जो है वो पानी पर तैरेगा। कैरोसिन पेट्रोलियम हो गया और भी बहुत सारे जो लिक्विफाइड हमारे सब्सटेंस होते हैं उनका घनत्व जल से कम होता है, इसीलिए ये सब जल पर तैरते हैं। पेट्रोल, डीजल, कैरोसिन द्वारा लगी हुई आग पर हम जल से काबू नहीं पा सकते। कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है वो हमारी आग को बुझाने वाली गैस होती है और वो ऑक्सीजन को कंट्रोल कर सकती है। कैल्शियम जल की सतह पर फैलता है क्योंकि कैल्शियम जो होगा वो आपके जल के सरफेस पर फ्लोट करेगा या फैलेगा। क्यों? क्योंकि कैल्शियम जल से हल्का है। आप एक ही बात ध्यान रखिए कि अगर जल का घनत्व ज़्यादा है या फिर कोई भी लिक्विफाइड अगर सब्सटेंस है तो वो जल पर फ्लोट करेगा अगर उसका घनत्व कम होगा। तो कैल्शियम कैल्शियम का घनत्व जल के घनत्व से कम होता है, इसीलिए कैल्शियम जल पर तैरता है। पानी का घनत्व है, पानी का घनत्व कितना होता है? एक ग्राम सेंटीमीटर पर क्यूब, फाइव ग्राम या टू ग्राम। तो एक ग्राम सेंटीमीटर पर क्यूब जो है ये आपका पानी का घनत्व है। Staff nursing M P H W female एक स्लैश पंद्रह कैटेगरी नंबर पाँच में ये क्वेश्चन पूछा गया था दो हज़ार पंद्रह में। दाब की इंटरनेशनल एसआई यूनिट पूछी है तो भाई ये है हमारी पास्कल यूनिट, पास्कल में मापते हैं। न्यूटन की होती है बल, न्यूटन ने बल के नियम दिए थे। जूल आपके कार्य की भी होती है, वर्क की भी और आपकी एनर्जी की भी, और किलो कैलोरी आपकी ऊष्मा की होती है, हीट की होती है। डैश ऊर्जा के अनवीकरणीय स्रोत का उदाहरण है। अनवीकरणीय स्रोत होते हैं नॉन रिन्यू नॉन रीन्यूएबल जो सोर्सेज होते हैं, जिन्हें हम खुद से नहीं बना सकते। प्रकृति का एक प्रोसीजर होता है जिसके थ्रू वो बनते हैं। नवीकरणीय या रीन्यूएबल सोर्स ऐसे होते हैं जिन्हें हम कृत्रिम रूप से बना सकते हैं, उनको हम यूज़ कर सकते हैं। तो देखो, वृक्ष हम लगा सकते हैं, हवा भी एक नेचुरल है, जल भी हमारा नेचुरल है, और अनवीकरणीय कोयला जो है वो हम खुद से नहीं बना सकते, इसके लिए कुछ टाइम लगता है, एक प्रोसीजर होता है जिसके थ्रू हम हम तभी तो पेट्रोल, डीजल और कोयला जो भी हमारे असंरक्षित जो हमारे पास रिजर्व्ड नहीं है उनको हम प्रिजर्व कर रहे हैं ताकि हम आने वाले टाइम में यूज़ कर सकें। नवीकरणीय स्रोत जिन ऊर्जा स्रोतों को रिसाइकिल किया जा सकता है, दोबारा बनाया जा सकता है, जल हो गया, हवा हो गया। अनवीकरणीय जिन्हें नहीं बनाया जा सकता, जिन ऊर्जा स्रोतों की समाप्ति पर फिर से प्राप्त करने में हमें हजारों साल लग जाएंगे। एक तो रीन्यूएबल होता है, अगर हिंदी में याद नहीं रहता तो कुछ टर्म इंग्लिश में याद रखा करो, बहुत ईजी रहेगी। और हो सके तो एट्थ की आप साइंस ज़रूर पढ़ना, साइंस भी और ज्योग्राफी भी, वो बहुत अच्छा सोर्स है अगर आप एनसीईआरटी कर रहे हो तो। जल का क्वथनांक कितना होता है, ये बॉइलिंग पॉइंट पूछा है आपसे। जल का जो उबलना होता है वो 100 डिग्री सेल्सियस पर, और जल जमता है हमारा 0 डिग्री सेल्सियस पर, और सबसे अधिक अगर तापमान होता है तो वो 4 डिग्री सेल्सियस मापा गया है। न्यूटन के गति संबंधी डैश नियम में कहा कि प्रत्येक क्रिया एक समान और विपरीत प्रतिक्रिया करती है। ऑब्वियसली कि अगर मान लो कि भाई आ, ये आ, जो आपने कोई क्रिया की तो इस पर अपोजिट फोर्स भी तो लगेगा, तो ये हमारा थर्ड लॉ था। थर्ड लॉ में ये कहा था कि अगर कोई भी गति संबंधी कोई ऑब्जेक्ट अगर वो क्रिया करता है तो एक समान उस पर विपरीत प्रतिक्रिया भी होती है। जैसे बंदूक से गोली निकलना, अगर आपने बंदूक से गोली निकाली तो वो भी जितने प्रेशर के साथ, जितने फोर्स के साथ आपने गोली चलाई है वो भी अटैक करेगी अपोजिट में, इसीलिए हमें एकदम झटका लगता है। ये न्यूटन का जो प्रथम नियम था ये जड़त्व की परिकल्पना थी, और इस नियम में ये बोला गया था कि अगर आप गाड़ी में बैठे हो और आप बिल्कुल स्टे पोजीशन पर हो, मतलब आप स्थिर पोजीशन पर हो और एकदम से गाड़ी चलती है तो ऑब्वियसली अपोजिट फोर्स लगता है, तो हमारे एकदम से जो ऊपर का हमारा शरीर होता है, क्योंकि हमारे पैरों को नहीं पता कि गाड़ी कब चलेगी, वो मोशन में नहीं है, इसीलिए वो ऊपर का जो हमारा हिस्सा होता है वो हिलता है। और देखो तृतीय नियम, जैसे रॉकेट हो गया, गन हो गई, तैरना हो गया, चलना हो गया। हम जब चलते हैं तो हमारी बॉडी की एनर्जी क्यों कम होती है? क्योंकि हमारी बॉडी पर अपोजिट फोर्स लगता है। जब स्विमिंग करते हैं पानी को हटा हटा के हम आगे की तरफ अपवर्ड जाते हैं और वो हमें डाउनवर्ड भेजता है, ठीक है। तो इसका मतलब अपोजिट फोर्स वर्क कर रहा है, और रॉकेट वाला और एक आपका गन वाला, तो थर्ड लॉ है। निम्न में कौन ऊर्जा का एक प्राकृतिक स्रोत है? प्राकृतिक मतलब नेचुरल जो सोर्स है। सोलर सेल ये बनाए जा सकते हैं, हाइड्रो पावर डैम वगैरह बनाए जाते हैं, बायोमास हम बनाते हैं खुद से, जो हमारा गोबर वगैरह होता है, एलपीजी जो बनाते हैं उससे। बैटरी जो है ये एक प्राकृतिक सोर्स है हमारा। कतरनी तनाव को डैश में मापा जाता है। ये कतरनी तनाव कौन सा है? पास्कल हो गया, रेडियन हो गया, आपका डिग्री हो गई या कैंडला हो गया। कतरनी जो तनाव है इसको हम रेडियन में मापते हैं। रेडियन होता है मापने का यंत्र। पास्कल को दाब में, डिग्री कोण को कैंडला, सॉरी डिग्री को कोण में, कैंडला को ज्योति या कैंडला को, एक सेकंड गलत हो गया, पास्कल को दाब में, डिग्री कोण को कैंडला में और ज्योति को हम फ्लक्स में मापते हैं। अदिश राशि का एक उदाहरण है। देखो जो सदिश राशि होगी उसकी डायरेक्शन होती है, एक दिशा होती है, एक डिस्प्लेसमेंट होती है। लेकिन जो अदिश राशि होती है ये देखिए अनिश्चित दिशा होती है, अनडायरेक्शनली होते हैं, इनकी कोई डायरेक्शन नहीं होती है। जैसे द्रव्यमान हो गया और आयतन हो गया। जैसे आपने पानी एक ग्लास में लिया और फिर एक कटोरी में लिया, फिर एक बड़े बर्तन में लिया, पानी का लेवल सेम है लेकिन कोई निश्चित दिशा नहीं, आपने पानी डाल दिया तो वो फ्लोट करेगा, ये निश्चित दिशा नहीं है। द्रव्यमान हो गया, आयतन हो गया। और सुनिश्चित जो दिशा होती है, जब हम वेग लगाते हैं, स्पीड या वेलोसिटी बोलो, बल हो गया, संवेग हो गया, ये हमारी सदिश राशियाँ होती हैं, इनमें एक निश्चित दिशा होती है। तड़ित डैश का उदाहरण है। तड़ित मतलब ये बिजली के बारे में पूछ रहा है। गतिज ऊर्जा, यांत्रिक, चुंबकीय या वैद्युत स्थैतिक। जो हमारी तड़ित ऊर्जा है ऑब्वियसली वो इलेक्ट्रो जो हमारी मैग्नेटिक एनर्जी होती है, इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी वही है। तो ये एक वैद्युत स्थैतिक एनर्जी का क्या है, एग्जाम्पल है। गतिज ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा, ये वो आपको वो क्वेश्चन आएंगे भाई डायनेमो बज रहा है, ट्रांसफॉर्म किस ऊर्जा पे काम करता है, ये वाली चीज़ पे, ठीक है। बल्ब किस पे काम करता है, बल्ब को हम क्या देते हैं, एनर्जी देते हैं इलेक्ट्रिकल, और फिर वो हमें लाइट एनर्जी देता है, ऐसे वाले क्वेश्चन है। निम्न किस प्रकार की गति ऋजुरेखीय या रेक्टलाइनर प्रकार की गति का उदाहरण है? एक कैरम बोर्ड पर स्ट्राइकर की चाल, एक गेंद को उछालना, एक लट्टू का घूमना या एक हिंडोले की चाल। एक गेंद का जो उछलना है वो एक रेक्ट लाइनर की प्रकार की गति का उदाहरण है, बी ऑप्शन। सूर्य की बाह्यतम परत क्या कहलाती है? ये सभी को पता होगा बहुत अच्छे से। सूर्य की जो बाह्यतम परत होती है वो क्या कहलाती है? ये कोरोना कहलाती है। और जो हमारा ये सन मिशन है, जो एक तो चंद्र मिशन हमने लॉन्च किया है और एक जो हमारा सूर्य वाला जो मिशन है वो कोरोना की ही स्टडी के लिए गया हुआ है। तो बाह्यतम जो परत होती है हमारी सूर्य की वो कोरोना होती है। 6000 डिग्री सेल्सियस यहाँ का टेम्परेचर होता है। वरुण मंडल क्या होता है? सूर्य में उत्क्रमण मंडल से 11200 किलोमीटर तक फैला हुआ है। फोटोस्फीयर होता है केंद्र को घेरने वाला और स्थल मंडल होता है प्राकृतिक उपग्रह का पथरीला भाग। कौन सा क्षयकारी बल है? क्षयकारी बल ऑब्वियसली ये हमारा घर्षण बल है। घर्षण बल को हम विरोधी बल बोलते हैं क्षयकारी बल से। आप एक फर्श पर उतना इजीली नहीं चल पाते एक स्मूथ सरफेस लेवल पर या फ्लैट लेवल पर, जितना कि आप एक भाई थोड़ा सा कंक्रीट लेवल पर हम चल पाते हैं, क्योंकि हमारे जो पैर हैं वो विपरीत दिशा में हमें फोर्स लगाते हैं, हम आगे की तरफ और पीछे की तरफ, इसी बल के कारण हम चल पाते हैं। तो क्षयकारी जो बल है वो घर्षण बल है। पृथ्वी को कोई धूमकेतु और क्षुद्र ग्रहों से बचाने के लिए पृथ्वी का रक्षक कौन है? मंगल, शनि, यूरेनस, बृहस्पति। पृथ्वी थर्ड नंबर पे आती है हमारी, और बुध, शुक्र, पृथ्वी, फिर आता है हमारा मंगल, बृहस्पति। तो बृहस्पति जो ग्रह है वो क्षुद्र शुद्ध ग्रहों से पृथ्वी की रक्षा करता है। शुक्र जो है पृथ्वी की जुड़वा बहन है, मंगल को धरती का पुत्र कहा जाता है। तीनों ही आप चीज़ें याद रखिए। पवन की गति के लिए कौन सा उपकरण इस्तेमाल होता है? मान लो आपको हवा का गति मापनी है तो ये एनीमोमीटर है। हाइग्रोमीटर आर्द्रता मापता है, बैरोमीटर दाब मापता है या और हाइड्रोमीटर हमारा घनत्व मापता है। पवन की गति कितनी स्पीड से विंड चल रही है तो ये एनीमोमीटर मापता है हमारा। प्रकाश वर्ष किसके बराबर होता है? एक प्रकाश वर्ष होता है nine into five nine point five into ten ratio the power twelve kilometre के, ये भी ध्यान रखिएगा। तो option number B. Next question है हमारा, एक मिनट ये डिस्क्रिप्शन देख लीजिएगा। एक प्रकाश वर्ष होता है प्रकाश द्वारा निर्वात में एक वर्ष के समय में तय की गई दूरी। प्रकाश की निर्वात में चाल होती है, निर्वात का आपको पढ़ा भी होगा आपने, वैक्यूम जिसे बोलते हैं, बहुत अंधेरा होता है तो प्रकाश ऑब्वियसली वहाँ पे जाएगा। और ये हमारी होती है तीन इकाई ढाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख, तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकंड, सोच भी नहीं सकते एक सेकंड में इतने किलोमीटर कवर करता है। एक वर्ष में कितने सेकंड करेगा तो फिर हमारा छत्तीस सौ गुना में चौबीस और एक दिन का निकल जाएगा इससे, और फिर ईयर तीन सौ पैंसठ, ठीक है। इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन लाख इसकी है ही निर्वात में चाल, और फिर इन सब का क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। आपको स्टैंडर्ड जो यूनिट याद रख रही है nine point four six into ten ratio the power twelve kilometre, और नाइन पॉइंट फोर सिक्स को हम नाइन पॉइंट फाइव लिख सकते हैं, नियर अबाउट फाइव के है ये डिजिट, तो फाइव। सूर्य एक तारा है, ये हम सभी को पता है। पचासवां नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से किस ग्रह का कोई भी उपग्रह नहीं है? तो हमारा बृहस्पति के सबसे ज़्यादा उपग्रह हैं, ध्यान रखिए। पृथ्वी का एक चंद्रमा ही है, मंगल के दो हैं आपके डिमोस फोमोस, और शुक्र जो ग्रह है सौरमंडल के आठ ग्रहों में से केवल बुध और शुक्र ग्रहों के पास आ, कोई भी उपग्रह नहीं है। पृथ्वी का एक प्राकृतिक उपग्रह चंद्र है और मंगल के दो हैं फोमोस और डिमोस, ये मैंने आपको बता दिया। तो शुक्र ग्रह जो है वो बहुत सबसे गर्म भी है, गर्म सेकंड नंबर पे आता है, पृथ्वी की जुड़वा बहन बोलते हैं। ये पचास क्वेश्चन हमने किए। नेक्स्ट अगर वीडियो बहुत अच्छी रेंज में चलता है या फिर आपको बहुत कमेंट में डिमांड आती है तो I will take the hundred question in per video, ठीक है, पर वीडियो में मैं हंड्रेड क्वेश्चन इंक्लूड कर दूंगी। साथ के साथ haryana gk के PYQ की भी सीरीज़ है जिसमें आपको सिक्सटी टू सेवेंटी वीडियो मिलेंगी। प्लीज़ गाइज वो भी जाके देखना अगर आप group D या फिर CET mains की तैयारी कर रहे हो तो। Thank you so much video देखने के लिए एंड thank you.